हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे stale time in our TanStack query version 5। जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल के वीडियो में हमने देखा था व्हाट इज जीसी टाइम, जो कि बेसिकली आपका कैश है एंड वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बट एक प्रॉब्लम क्या हो रहा था मैं आपको बताता हूँ। प्रॉब्लम ये हो रहा था कि द मोमेंट मैं फेच रिक्वेस्ट, बेसिकली हमारा ये जो डेटा इस पर रिक्वेस्ट करता हूँ, डेटा मुझे जो है ना मेरे कैश से मिल रहा है, बट स्टिल रिक्वेस्ट जो है हम कर रहे हैं। देखो इसको मैं हटा रहा हूँ, होम पे गया, यहाँ पे आया, ये देखो मुझे डेटा आ रहा है। होम पे गया, यहाँ पे गया, देखो फिर से रिक्वेस्ट किया, होम पे गया, यहाँ पे आया, फिर से रिक्वेस्ट की। हमें ये बहुत अच्छे से आइडिया है कि जो डेटा मुझे मिल रहा है वो मेरे सर्वर का डेटा नहीं मुझे मिल रहा है, मुझे मिल रहा है मेरे कैश का डेटा, क्योंकि React Query का ये एडवांटेज है कि ये बाय डिफॉल्ट आपका जो डेटा रिस्पॉन्स से आपको मिलता है वो कैश पे उसको स्टोर कर देता है, हमारे लोकल कैश पे। And we are very sure, हम भाई हमें मालूम है कि मेरा ये जो एपीआई का डेटा है पूरे दिन में मुश्किल से तीन चार बार ही अपडेट होता है, तो मुझे हर बार मैं इस पर्टिकुलर पेज पे आऊँ तो मुझे कॉल रिक्वेस्ट नहीं करना है सर्वर को, ठीक है। तो वो मैं कुछ टाइम देना चाहता हूँ। लेट्स से कि भाई मुझे आफ्टर थर्टी मिनट्स, लेट्स से मुझे once after every one hour या एक घंटे में एक बार मुझे इसको ऑटोमेटिक रिफेच करवाना है, रिक्वेस्ट करवाना है, वो मैं चाहता हूँ। मुझे हर बार मैं यहाँ पे आऊँ ये रिक्वेस्ट हिट हो, मुझे वो नहीं चाहिए, क्योंकि डेटा जब मुझे कैसे आ रहा है तो सर्वर को क्यों आप रिक्वेस्ट कर रहे हो। तो इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए हम stale time की मदद लेते हैं। बट वो क्या है stale time, थोड़ा सा हम उसको समझ लेते हैं, right. So let's check it out, what is this stale time. तो सबसे पहले आप मुझे बताओ ये स्टेल क्या होता है। कभी आपने ये वर्ड सुना है स्टेल? ऑब्वियसली आपने सुना होगा जब आप खाना बनाते हो, है ना, मम्मी खाना बना के रख देती है दोपहर को, एंड जब आप रात को खाते हो बोलते नहीं मम्मी फ्रेश बनाओ, अभी बासी हो गई, है ना। या किसी किसी लोगों के लिए रात को जो खाना बनाया जाता है सुबह वापस हम वो चावल को वापस भूट के खाते हैं नेपाली में, है ना, भात फ्राई करते हैं, आई मीन चावल को फ्राई करते हैं, तो ये बासी चावल है हम जो बोलते हैं। तो स्टेल काइंड ऑफ बासी चीज़ होती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी कुछ वही है। अब यहाँ पे क्या है ये हम समझते हैं। देखो in React query stale time is a configuration option, ये एक ऑप्शन है that determines how long fetched data is considered fresh before it needs to be refetched. आप समझे क्या हो रहा है यहाँ पे? जब आपने एपीआई को रिक्वेस्ट हिट की, ठीक है, एपीआई से रिक्वेस्ट की कि मुझे आपका ये डेटा दिखाओ, फिलहाल हमारे केस में हम जेसन प्लेस होल्डर का डेटा देख रहे हैं। तो जब आपने रिक्वेस्ट हिट की एंड then जब आपको रेस्पॉन्स मिला, तो उसके बाद वो जो डेटा आपको मिला उसको आपको कब तक एकदम फ्रेश, या यार ये जो डेटा है ये एकदम अप टू डेट है, कब तक आपको बता के रखना है या बना के रखना है उसको, तो वो ये stale time कॉन्फ़िगर करता है। बता भी रहा एक ऑप्शन है जो ये बताता है कि आप जो भी डेटा फेच कर रहे हो कितने लंबे समय तक आप उसको बोलोगे कि डेटा एकदम फ्रेश है, मतलब एकदम अप टू डेट है।
समझ रहे हो? And before it needs to be refetch. इसका सिंपल एग्जांपल चलो कोरोना या कोविड जब हुआ था, कोविड में क्या हो रहा था कि like after every, let's imagine after every one second हमें लिस्ट अपडेट हो रही थी कि पहले सौ को हुआ, अब वो एक सौ एक को हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो डेटा मैंने फेच की थी थोड़ी देर पहले, आफ्टर जस्ट वन सेकेंड वो क्या हो गया, बासी हो गया, क्योंकि विद इन अ वन सेकेंड एक और नया मरीज का डेटा वहां पे ऐड हो गया, तो वो मुझे मेरे सिस्टम पे दिखाना है ना, समझ रहे हो। तो कुछ वो है stale time का मतलब। अब देखो यहाँ पे ये काम कैसे करता है। व्हेन डेटा इज इनिशियली, जब आप डेटा को फर्स्ट टाइम फेच करते हो और अपडेट करते हो, it considered fresh. Obviously the moment आपने रिक्वेस्ट हिट की, जो डेटा आपको मिला वो तो एकदम ताज़ा ताज़ा कली खिली है, मतलब ताज़ा था ना वो तो। Then stale data, stale data मतलब after the stale time duration. देखा ये इंपॉर्टेंट है कि इसमें एक ऑप्शन है जहां पे ये stale time का जो ड्यूरेशन है अगर वो समाप्त हो जाता है तब वो डेटा बासी माना जाता है, ठीक है। एंड डिफॉल्ट वैल्यू क्या है कि कोई भी डेटा आप फेच कर रहे हो उसको कब बासी माना जाएगा, कि कब अब ये जो डेटा भी अप टू डेट नहीं है यार, ये अप टू डेट नहीं है कोरोना में और पेशेंट्स, हालांकि मैं नहीं चाहता वो हो, बट अब नहीं है, तो जो डिफॉल्ट टाइम है ना वो जीरो है। मतलब द मोमेंट आपने डेटा फेच की फट से विद इन अ जीरो नहीं डेटा बासी हो, आई मीन ये जो डेटा है अब वो स्टेल हो गया। And this is the beauty of your React query कि ये आफ्टर लाइक कॉन्स्टेंटली वो करता रहता है, फेच करता ही रहता है, बोलता नहीं डेटा करते रहो करते रहो आप, ठीक है, बैकग्राउंड में चलता रहता है, ठीक है। आई होप आपको पता चल गया। कल का था गार्बेज कलेक्शन टाइम, आज था हमारा stale time. गार्बेज कलेक्शन को आपको आइडिया नहीं है देन आई हाईली रिकमेंड कल के प्रीवियस वीडियो को फर्स्ट चेकआउट कीजिए। नाउ आज का ये stale time, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, एग्जाम्पल मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, एंड दैट इज कि जब मुझे मालूम है कि फर्स्ट टाइम मेरा डेटा सर्वर पे जाएगा, वहाँ से डेटा मुझे मिलेगा, एंड उसके बाद पाँच मिनट के लिए मेरा डेटा कैश पे स्टोर हो जाता है। एंड अब मैं जब भी फेच रिक्वेस्ट पे जाता हूँ, बेसिकली React Query वाला रिक्वेस्ट करता हूँ, डेटा तो मुझे कैश से मिल रहा है, डेटा मुझे कहाँ से मिल रहा है, मुझे डेटा यहाँ से मिल रहा है मेरे कैश से। तो फिर ये रिक्वेस्ट किसको जा रही है, रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हो आप भाई? जब डेटा मुझे कैश से आप दे रहे हो तो सर्वर को रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हो, क्योंकि सर्वर में कुछ ऐसा नया अपडेट तो हुआ ही नहीं है, समझ रहे हो। ये रिक्वेस्ट इसलिए जा रहा है गाइस, क्यों? क्योंकि React Query में जो डिफॉल्ट टाइम है वो क्या है, जीरो है। मतलब द मोमेंट आपने रिक्वेस्ट की फट से वो एक्सपायर हो गया, उनके लिए अब वो एक स्टेल डेटा बन गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो ना, उनके लिए क्या हो गया, वो एक स्टेल डेटा हो गया। एंड अगर डेटा स्टेल होता है तो वो वापस से कोशिश करता है सर्वर से डेटा फेच करने के लिए, ताकि अपने क्लाइंट को ऑलवेज वो अप टू डेट डेटा दिखा सके, ठीक है, जो कि अच्छी बात है, जो कि अच्छी बात है, है ना। तो वो तो मैं अब आपको कल की वीडियो में बताऊंगा इसका एडवांटेज, बट आज इस प्रॉब्लम को मुझे टैकल करना है क्योंकि I am very much sure, मुझे मालूम है भाई, मुझे ना एक घंटे में ही आप इसको फेच करना, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे दिखाता हूँ अभी आपको, ये हमारा आ, वो है डेव टूल्स है ना, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है स्टेल करके, ठीक है। वी हैव दिस स्टेल का ऑप्शन। फिलहाल मैंने पास सिर्फ एक ही क्वेरी की है, डेट इज पोस्ट, वो अभी स्टेल हो गई है। देखना थोड़ी देर के लिए फ्रेश पे दिखेगा आपको, थोड़ी एक सेकेंड, ठीक है, इसको हटाता हूँ गाइस। ये फ्रेश ऑप्शन देखना, मैं यहाँ पे जाता हूँ होम पे, यहाँ पे आता हूँ, ऑल राइट, मतलब अब इतना फास्ट है कि गाइस <laughs> यहाँ पे आने का मौका भी नहीं दे रहा क्योंकि जीरो सेकेंड है, वो ऑलवेज डेटा फेच होती ही वो स्टेल पे चला जा रहा है, बासी हो जा रहा है। इसको मुझे टैकल करना है। हमारे पास ऑप्शन है and that is we have a stale time, let's say five thousand, मतलब पाँच सेकेंड, ये है five thousand millisecond which is, which is equivalent to five seconds, equals to five second, है ना। मैं अब यहाँ पे चलूंगा, ये देखो डेटा फ्रेश है, स्टेल की वैल्यू जीरो है गाइस, डेटा फ्रेश है। विद इन अ फाइव सेकेंड देखा क्या हुआ, विद इन अ फाइव सेकेंड आपका डेटा फ्रेश से स्टेल पे चला गया। फिर से देखना, मैं इसको एक और बार रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो फ्रेश के बाजू में मुझे वन दिख रहा है, स्टेल के बाजू में मुझे जीरो दिखाई दे रहा है, मतलब मेरा डेटा फ्रेश है। एंड जब डेटा रहेगा फ्रेश तो मैं जितना भी इस पेज पे वापस आऊँ वो रिक्वेस्ट नहीं करेगा कभी भी सर्वर को, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, let's go with one zero, ठीक है, दस सेकेंड कर दिया मैंने, ठीक है, दस सेकेंड के लिए डेटा फ्रेश मान रहा हूँ मैं। अब इसको मैं हटाता हूँ, मैं अब देखो यहाँ जाऊँगा, यहाँ जाऊँगा, यहाँ जाऊँगा, यहाँ जाऊँगा, इसको हटा रहा हूँ, इंस्पेक्ट पे जा रहा हूँ और नेटवर्क टैब पे चलते हैं, ठीक है। मैं फेच पे आया, होम पे गया, फेच पे आया, देखो वो ऑब्वियसली द मोमेंट एक बार फेच हो जाता है वापस वो दस सेकंड के लिए फिर से वो फ्रेश है डेटा। होम पे गया, फेच पे आया, होम पे गया, फेच पे आया। ओके, एक काम करते हैं, इसको भी मैं साइड में रखता हूँ ताकि मुझे पता चले। देखो अभी ये फ्रेश है, हाँ ऑल राइट, देखो अभी भी ये फ्रेश है, अब वापस स्टेल हो गया। अभी आ, डेटा है कुछ भी नहीं, ना तो ये स्टेल है ना तो ये फ्रेश है। मैं जाता हूँ इस पे, तो अब ये देखो रिक्वेस्ट गई एंड ये फ्रेश है डेटा। होम पे जाऊंगा फेच रिक्वेस्ट, होम पे जाऊंगा फेच रिक्वेस्ट, होम पे जाऊंगा फेच रिक्वेस्ट, होम पे जाऊंगा फेच रिक्वेस्ट। देखा क्या हुआ यहाँ पे, आप नोटिस कर रहे हो कि आफ्टर टेन सेकेंड मैंने उसको रिक्वेस्ट कर दी, दस सेकेंड के बाद ही हुआ, वरना उससे पहले मैं कितनी बार इस पेज पे गया सर्वर को रिक्वेस्ट नहीं गई थी, ठीक है। एंड एक और चीज़ आप नोटिस करना, द मोमेंट मैं होम पे जाऊंगा एंड फेच रिक्वेस्ट पे क्लिक करूंगा, मेरा वो जो डेटा अभी मुझे मिला है वो वापस दस सेकेंड के लिए फ्रेश हो गया है। तो अब उस बीच में जित अब उस बीच में जितना भी कुछ भी करूँ कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, मेरा रिक्वेस्ट नहीं जा रहा है, क्योंकि अब हमने React Query को बोल दी है कि हमारा डेटा बासी नहीं हुआ है, डेटा अभी भी आउटडेटेड नहीं है, एकदम सही डेटा है। दस सेकंड के बाद आप कीजिए, शायद तब कोई नया अपडेट आपको मिल जाए, कुछ नया डेटा ऐड हो, हो गया होगा, तब हम दिखा देंगे। सो गाइस यही है आपका stale time, जिसका काम बस यही है कि आपका डेटा कब तक फ्रेश है वो बताने का काम आपका ये जो stale time कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन है वो कर रहा है, ठीक है। एंड जब तक आपका डेटा फ्रेश रहेगा हम सर्वर को रिक्वेस्ट, बेसिकली सर्वर को रिक्वेस्ट नहीं जाएगा। कैश में जो डेटा अगर पड़ा है तो वो आपको आके दिखा दिया जाएगा। अच्छा बात है ना, बार बार क्यों रिक्वेस्ट करना, ठीक है। एंड एक और चीज़ है, द मोमेंट आप रिक्वेस्ट करते हो जो नया डेटा आता है फट से वो ही नया डेटा को 10 सेकेंड का टाइम मिल जाता है यहाँ पे। अब उस बीच कितना भी मैं करूँ कुछ नहीं होता रिक्वेस्ट, ठीक है। एंड जब आप फर्स्ट टाइम रिक्वेस्ट करते हो उसके ठीक 10 सेकेंड के बाद वापस अब आप कर सकते हो रिक्वेस्ट। तो यही है फंडा। एंड आई होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड अगर आपको लगता है एक घंटे के लिए तो गाइस आप वन आवर को वन मिली सेकेंड में कन्वर्ट कर दो जितना भी होता है, एंड बस करते जाओ। अब मैं यहाँ पे मैंने पता नहीं कितना कर दिया, बट अब डेटा फ्रेश रहेगा मेरा, ठीक है। मैं कितना भी यहाँ पे आऊँ, कितना भी कुछ करूँ, डेटा मेरा फ्रेश ही रहने वाला है, समझ रहे हो ना। सो गाइस ये है ब्यूटी आपका stale time का, कि कब तक आपको आपके डेटा को फ्रेश रखना है ताकि सर्वर को हम रिक्वेस्ट ना करें, कैश का जो डेटा हम दिखा दे। एंड ये बहुत अच्छी बात है ना, है ना। इससे क्या होगा कि गाइस आपको कभी वो फील ही नहीं आता कि डेटा कुछ हो रहा है, ऑलवेज वहाँ डेटा ऑन द स्पॉट आता है, बाकी जगह लोडिंग का इफेक्ट आता है, फिर डेटा आ रहा होता है, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना। I hope GC time and ये जो stale time है ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको दोनों में डिफरेंस पता चल गया होगा, ठीक है। बट स्टिल अगर आपका क्लियर नहीं हुआ डाउट तो let me know in the comment section, मैं कोशिश करूंगा उसको वहाँ पे आपको सॉल्व करने की या बेसिकली आपको गाइड करने की, ठीक है। सो गाइस कल का वीडियो और भी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि मैं कल की वीडियो में ये बताऊंगा कि ये जो you know within a second जो बार बार डेटा अपडेट होकर आपको मिल रहा है उसके पीछे का क्या रीजन है एंड React Query में हम उसको कैसे प्राप्त कर सकते हैं, तो वो मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगा एंड आपको बहुत मजा आने वाला है। सो, बताना चाहूँगा गाइस रिएक्ट की जो प्लेलिस्ट है प्लीज़ उसको चेकआउट कीजिएगा। टेन स्टैक क्वेरी बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ऑब्वियसली रिएक्ट तो इंपॉर्टेंट है ही। एंड साथ ही साथ गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए क्यों पसंद आ रहा है, क्यों पसंद नहीं आ रहा है, आपको कैसा लग रहा है। And our next target is seven lakh subscriber and we are very close to seven lakh subscriber, so please guys subscribe कर दीजिएगा एंड uh, दोस्तों को भर भर के शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.